नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो ssc mts है, जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके बारे में। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि जो एमटीएस है उसकी विज्ञप्ति कब आएगी, जो फॉर्म है वो कब फिल होंगे, उसकी एग्ज़ाम कब होगी, कितने पदों पर ये भर्ती आएगी, इसका मैं इस जो भर्ती है इसके अंदर एमटीएस के अंदर जो वेतन है वो कितना रहेगा, आयु सीमा क्या रखी गई है, आवेदन शुल्क है वो कितना रहेगा। तो दोस्तों इन्हीं को लेकर इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे। आप सभी है जो अंत तक मेरे साथ इस वीडियो को जरूर देखें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं दोस्तों YouTube channel Kuchaman online classes पर। इसी के साथ अगर आप ssc से रिलेटेड कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले जानना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, और साथ में बेल आइकन है वो जरूर दबा लेना। शुरू करते हैं दोस्तों ssc mts 2021 2021 के बारे में। तो चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं ssc mts है दोस्तों, इसकी जो अधिसूचना या इसकी जो हमारे पास जो विज्ञप्ति आएगी वो कब आएगी। तो दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ है, ये नॉन टेक्निकल रहता है, इसमें जो पदों पर भर्ती होने वाली है इसकी जो विज्ञप्ति है, जो अधिसूचना है वो 2 फरवरी 2021 को आपके सामने आ जाएगी। तो पहली जो डेट है आपको याद रखनी है, 2 तारीख को विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी एमटीएस की। दोस्तों सभी पात्र व इच्छुक उम्मीदवार ssc mts 2020-21 के लिए 2 फरवरी 2021 से आवेदन कर सकते हैं। मतलब जो ऑनलाइन फार्म है वो भी कब शुरू हो जाएंगे, वो भी 2 फरवरी को ही शुरू हो जाएंगे। ssc mts के लिए पंजीकरण की अंतिम तिथि रहेगी 18 मार्च 2021। तो दोस्तों यहाँ से आपको दो तिथि याद रखनी है, 2 फरवरी को एक जो ऑनलाइन फॉर्म है स्टार्ट हो जाएंगे और 18 मार्च तक इसके फॉर्म है वो फिलिंग किए जाएंगे। दोस्तों इसके आगे बात करते हैं कि दोस्तों जो एग्जाम है वो कब होगी। तो दोस्तों एग्जाम होगी 1 जुलाई से 20 जुलाई 2021 तक। ये चीज़ भी याद रखनी है। एमटीएस के फॉर्म तो आपके 2 फरवरी से 18 मार्च और एग्जाम होगी 1 जुलाई से 20 जुलाई के मध्य। दोस्तों आगे हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि जो आपकी शैक्षणिक योग्यता है वो क्या होनी चाहिए। तो उम्मीदवार जो ssc mts 2021 परीक्षा के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं कक्षा या 10वीं के समकक्ष कोई उत्तीर्ण हो तो वो क्या कर सकते हैं, इसके अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। और जो छात्र इसके अंदर आवेदन करते हैं, जो उम्मीदवार इसके अंदर आवेदन करते हैं, उनकी आयु 18 से 25 वर्ष के मध्य होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए दोस्तों? 18 से 25 वर्ष के मध्य उनकी आयु होनी चाहिए। आगे हम बात करते हैं दोस्तों कि इन कितने पदों पर यह भर्ती हो सकती है। तो दोस्तों पिछले साल यानी 2020 की बात कर रहे हैं, उसके अंदर जो ssc mts भर्ती के तहत विभिन्न पदों के लिए लगभग कितने 7099 रिक्तियों को जारी किया गया था। तो पिछले साल 7099 रिक्तियां बताई गई थी, लेकिन दोस्तों बात करते हैं 2020-21 की, तो इसके समान यानी 7000 के आसपास ही रिक्तियां और आ सकती है। तो कुल ये लगभग माना जा रहा है कि 14,000 कितने पदों पर दोस्तों, 14,000 पदों पर यह भर्ती है जो हो सकती है।
आगे हम देखते हैं दोस्तों कि इसकी चयन प्रक्रिया, इसकी मुख्यपूर्ण तिथियां मैंने आपको बता दी है, तो ये क्या रहेगा दोस्तों। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, SSC MTS भर्ती 2020-21 के बारे में अधिक जानकारी जैसे महत्वपूर्ण तिथियां, वेतन पात्रता, चयन प्रक्रिया, परीक्षा पैटर्न, पाठ्यक्रम, आवेदन प्रक्रिया, ये सब मैं आपको नीचे बताऊंगा दोस्तों। तो चलते हैं महत्वपूर्ण तिथियों पर, इन तिथियों पर आप ध्यान दे देना। ssc mts के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू होने की तिथि 2 फरवरी है, जो मैंने आपको बता दी है, और आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 18 मार्च 2021 है दोस्तों। ssc mts के लिए ऑनलाइन शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि की अभी घोषणा की जाएगी दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं चालान, ऑफलाइन चालान जनरेट करने की अंतिम तिथि है, उसकी भी आपको 2 तारीख को पता चल जाएगी। चालान के माध्यम से शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि बैंक के काम के घंटों के दौरान घोषणा की जाएगी। ssc mts पेपर 1 की परीक्षा तिथि 1 जुलाई से 20 जुलाई के मध्य रहेगी। तो दोस्तों ये पेपर फर्स्ट रहेगा, क्योंकि इसके बाद पेपर एक और होना है दोस्तों, इसके बारे में हम आगे देखेंगे दोस्तों। अब आगे देखते हैं कि एमटीएस के अंदर आप जॉब पाना चाहते हैं तो आपका वेतन कितना रहेगा। तो दोस्तों वेतन बैंड यानी बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये है और ग्रेड पे रहता है दोस्तों आठ सौ रुपये। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। ssc mts 2021 की पात्रता मानदंड या शैक्षिक योग्यता वो है आपके 10वीं। जो उम्मीदवार है अगर वो इसमें फॉर्म भरना चाहता है तो वो 10वीं कक्षा पास होना चाहिए या इसके समकक्ष उसने कोई भी कक्षा पास की है 10वीं की, वो इसके अंदर मान्य है दोस्तों। बात कर लेते हैं दोस्तों आयु सीमा की। आयु सीमा के अंदर छूट भी दी जाती है, उसके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। अगर आप सामान्य से हैं तो आपकी उम्र 18 से 25 वर्ष की होनी चाहिए, यानी जनरल कैटेगरी से है। अगर एससी या एसटी कैटेगरी से हैं तो आपकी आयु हो सकती है 18 से 30 के मध्य, 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, 30 में ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर आप ओबीसी से हैं तो आपकी उम्र है 18 से 18 से कितनी होनी चाहिए दोस्तों? अगर आप क्या है जनरल है तो आपकी उम्र है 18 से 28 वर्ष होनी चाहिए दोस्तों। इसकी, इसी के तहत पीडब्ल्यूडी अनारक्षित है तो 18 से 35 वर्ष, पीडब्ल्यूडी अगर ओबीसी है तो 18 से 38 वर्ष, पीडब्ल्यूएससी एसटी है तो 18 से 40 वर्ष तक है तो आप क्या कर सकते हो, आप आवेदन कर सकते हो। तो यह है आयु सीमा दोस्तों जो आपके सामने है, स्क्रीनशॉट लेकर आप देख सकते हो इनको दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों चयन प्रक्रिया कि ssc है इसके अंदर चयन प्रक्रिया क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले होगा फर्स्ट पेपर। फर्स्ट पेपर अगर आप पास कर जाते हैं तो फिर होगा second paper. Second paper pass करने के बाद होगा डिजाइन वेरिफिकेशन दोस्तों। तो ये तीन चरण है जो ssc mts के अंदर रहते हैं दोस्तों। आगे हम बात कर लेते हैं दोस्तों परीक्षा शुल्क की। जो ssc mts 2021 है इसके फॉर्म ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो उसके अंदर आपके कितना परीक्षा शुल्क लगेगा। तो जनरल और ओबीसी, अगर आप जनरल कैटेगरी या ओबीसी कैटेगरी से हो तो आपको सौ रुपये चालान के लगेंगे दोस्तों। इसके बाद महिला, एससी, एसटी, पीएच, भूतपूर्व सैनिक, कोई शुल्क, कोई भी शुल्क नहीं लगेगा इनका, यानी जीरो रुपये शुल्क लगेगा इनका।
शुल्क का भुगतान ऑनलाइन या ऑफलाइन एसबीआई चालान मोड के माध्यम से किया जा सकता है दोस्तों। तो ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी आप चालान पेश कर सकते हो दोस्तों। आगे हम देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये जानकारियां थी जो मैंने आपके सामने रख दी है, महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जो आपके सामने आ गई है। कितने पदों पर भर्ती होगी तो एक बार फिर बता देता हूं, अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत है तो कमेंट कर देना, मैं उसके अंदर आपका सॉल्यूशन दे दूंगा। तो सबसे बड़ी बात है कि जो ऑनलाइन आवेदन है वो कब से शुरू हो रहे हैं दोस्तों, दो फरवरी से। दो फरवरी से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएंगे और 18 मार्च तक ये फार्म है जो आप फिल कर सकते हो। इसके साथ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि कितने पदों पर होगी, तो लगभग चौदह हज़ार पदों पर यह भर्ती है जो हो सकती है। पदों की संख्या कितनी रह सकती है, चौदह हज़ार रह सकती है दोस्तों। जो वेतन है वो मैंने आपको बता दिया है बावन सौ से बीस हज़ार दोस्तों, और ग्रेड पे रहता है वो कितना रहता है, आठ सौ रुपये रहता है दोस्तों। आयु सीमा है जो अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से है। जो जनरल से हैं दोस्तों उनके लिए कितनी रखी गई है, अट्ठारह से पच्चीस वर्ष। इसके साथ एससी या एसटी से हैं तो उनके लिए रखी गई है अट्ठारह से तीस वर्ष, और ओबीसी से हैं उनके लिए रखी गई है अट्ठारह से अट्ठाईस वर्ष दोस्तों। इसके साथ आवेदन शुल्क है जो मैंने बता दिया है कि जनरल और ओबीसी इन दोनों के लिए तो सौ रुपये आवेदन शुल्क है और बाकी के लिए कोई शुल्क है वो नहीं रहेगा दोस्तों। तो ये जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना दोस्तों, और वीडियो अपने मित्रों के पास जरूर एक बार शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब कर ले। SSC की हर नोटिफिकेशन, कोई भी नई जानकारी आएगी उसको सबसे पहले मैं आपके सामने लेकर आऊंगा दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।